Hello everyone, welcome to TestprepKart YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MHT CET examination में आप किस प्रकार से अच्छा टाइम मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो उसके पहले आप जान लीजिए कि टाइम मैनेजमेंट MHT CET में क्यों इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे MHTCET जो एग्जामिनेशन है उसमें 150 क्वेश्चंस आपको 180 मिनट्स में सॉल्व करने रहते हैं। तो कई सारे जो स्टूडेंट्स हैं MHTCET के, जो टॉपर स्टूडेंट्स हैं वो भी कहते हैं कि MHTCET is equal to time management, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चंस आपको इतने कम समय में सॉल्व करने रहते हैं। तो बाकी के एग्जाम्स आप देखोगे जैसे कि जे डबल ई, तो उसमें आपको 75 क्वेश्चंस 180 मिनट्स में, मतलब कि 3 आवर्स में सॉल्व करने रहते हैं। बट MHTCET में आपको, आप जैसे कि मैंने अभी अभी आपको बताया कि 150 क्वेश्चंस आपको 180 मिनट्स में सॉल्व करने हैं। तो यहाँ पे टाइम मैनेजमेंट बहुत ही अच्छा होना इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले देखिए आपको मैं स्ट्रक्चर बताता हूँ कि MHTCET में जो सब स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट्स का वो किस प्रकार का है। तो हमें हमें हमारे तीन सब्जेक्ट्स है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स। फिजिक्स में आपको 50 क्वेश्चन है और 50 मार्क्स है, मतलब कि 1 मार्क फॉर 1 question. उसके बाद केमिस्ट्री में भी 50 क्वेश्चन है और 50 मार्क्स, मतलब कि 1 mark for 1 question. But mathematics में थोड़ा सा डिफरेंस है। यहाँ पे मैथमेटिक्स में आपको 50 क्वेश्चन है बट 100 मार्क्स है। तो यहाँ पे मैथमेटिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि मैथमेटिक्स में आपको एक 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 question के लिए आपको वहाँ पे 2 मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर है MHTCET में सब्जेक्ट्स का। तो टाइम मैनेजमेंट का डिफरेंशिएशन कैसा है, मतलब कि कितने कितना समय मिलेगा आपको हर एक इंडिविजुअल सब्जेक्ट को। तो यहाँ पे जान लीजिए MHTCET में आपको 90 90 मिनट्स के दो स्लॉट होंगे। फर्स्ट 90 मिनट में आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री, ये जो कंबाइंड पेपर है, कंबाइंड क्वेश्चन है, वो आपको सॉल्व करने रहेंगे। और जैसे ही ये 90 मिनट खत्म होते हैं उसमें आपको आगे आगे के 90 मिनट्स में आपको मैथमेटिक्स सॉल्व करना पड़ेगा। यहाँ पे कैसा रहता है, जैसे ही 90 मिनट्स आपके खत्म होते हैं तो फिजिक्स केमिस्ट्री का जो कंबाइंड पेपर है वो स्टॉप हो जाता है और मैथमेटिक्स का वहाँ पे एग्जामिनेशन शुरू हो जाती है। तो यहाँ पे आपको जो स्ट्रैटेजीज है वो यूज करनी रहती है टाइम मैनेजमेंट की, ताकि आपका भी जो question पेपर है वो अच्छे से कंप्लीट हो सके। ओके, लेकिन स्ट्रैटेजी के ओर बढ़ने के लिए आपको एक सिनेरियो भी यहाँ पे पता होना चाहिए, या फिर हम question फॉर्मेट भी कह सकते हैं। तो पिछले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम देखेंगे पिछले कई सालों के, तो सिनेरियो जो क्वेश्चंस का होता है वो कैसा होता है हर एक सब्जेक्ट्स में, वो मैं आपको बताता हूँ। देखो तो फिजिक्स में कैसा रहता है, हमारे 50 क्वेश्चंस है, तो 50 क्वेश्चंस में से जो 40 क्वेश्चंस है वो 40 क्वेश्चंस मतलब न्यूमेरिकल्स रहेंगे, और जो बाकी के 10 क्वेश्चंस है वो आपके थ्योरी पार्ट रहेगा, ठीक है। और केमिस्ट्री में कैसा है, थोड़ा सा उल्टा आप कह सकते हो। 40 क्वेश्चंस है वो थ्योरी पार्ट्स में से आएंगे और जो 10 क्वेश्चंस है केमिस्ट्री में वो न्यूमेरिकल्स या फिर रिएक्शन का पार्ट रहता है। तो केमिस्ट्री में जो 40 क्वेश्चंस आपके रहते हैं थ्योरी वाले, वो ऐसे रहते हैं कि आप शायद मतलब कि जितना आप, आपका स्टडी हुआ हो तो आप वो क्वेश्चन पढ़ के डायरेक्ट वहां पे जो आंसर है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और मैथमेटिक्स में कैसे रहता है, हाँ, हमारे 50 क्वेश्चन है तो उन 50 क्वेश्चंस में से सभी न्यूमेरिकल्स होंगे ऑफ कोर्स, बट उसमें भी 30 टू 35 क्वेश्चन जो आते हैं वो इजी होते हैं, कई क्वेश्चन तो वेरी इजी भी कह सकते हो, बट जो बाकी के 13 टू 15 जो क्वेश्चंस होते हैं, लगभग 15 क्वेश्चंस वो डिफिकल्ट होते हैं। ओके, तो ये सिनेरियो कहाँ से आया या फिर ये फॉर्मेट कहाँ से मिला, तो जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर्स है तो मतलब मल्टीपल क्वेश्चन पेपर्स उनमें ये फॉर्मेट देखा गया है mhtcet के। तो इस mhtcet में Uh, सभी सब्जेक्ट्स के लिए आपको स्ट्रैटेजी क्या अपनानी है टाइम मैनेजमेंट के लिए, वो मैं आपको बताने वाला हूं। लेकिन उसके पहले एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा, एनआरआई स्टूडेंट के लिए हमने एक ई बुक प्रिपेयर की है जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। डासा CIWG कोटा जो होता है उसके रिगार्डिंग आपको जानकारी भी मिलेगी। तो वो पीडीएफ ई बुक हम हमें हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वो डाउनलोड कीजिए। ओके, तो हम आगे बढ़ते हैं। जो स्ट्रैटेजीज है उसकी हम बात कर रहे थे, तो स्ट्रैटेजीज क्या आपको अपनानी है, स्टार्ट करते हैं फिजिक्स और केमिस्ट्री जो कंबाइंड पेपर आपको 90 मिनट्स में फर्स्ट मिलेगा उसकी बात करते हैं। तो फिजिक्स और केमिस्ट्री में आपको सबसे पहले केमिस्ट्री सॉल्व करना है। हाँ, हालांकि आपके सामने जब पेपर स्टार्ट होगा आपका तो फिजिक्स के क्वेश्चन सबसे पहले सामने आएंगे, लेकिन आपको जो सॉल्व करना है वो केमिस्ट्री सॉल्व करना है। क्यों? क्योंकि केमिस्ट्री में आपको जो 50 में से 40 क्वेश्चंस है वो सब थ्योरी होगा। तो सबसे पहले आपको केमिस्ट्री सॉल्व करना है, मतलब कि वो ऐसे क्वेश्चंस होंगे कि आप जल्द से जल्द देखते ही उनको आंसर कर सकते हो। ओके, और उसके बाद केमिस्ट्री में जो हमारे 10 क्वेश्चंस है वो 10 क्वेश्चंस भी आप वहां पे सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि वो भी आ, आ, आपके 10 क्वेश्चंस न्यूमेरिकल्स हो या फिर रिएक्शन हो वो जल्द से जल्द सॉल्व हो जाते हैं। और केमिस्ट्री सॉल्व करने के बाद आपको जाना है फिजिक्स की ओर। फिजिक्स में आपको जो आपके 40 क्वेश्चन है वो न्यूमेरिकल्स है तो वो आप पहले सॉल्व कर सकते हो, या फिर आपका जैसा आपकी जैसी प्रिपरेशन हो उसके अनुसार आप वो जो 10 थ्योरी पार्ट्स क्वेश्चन है वो भी पहले सॉल्व कर सकते हो। ये बात हो गई हमारे फर्स्ट 90 मिनट्स फिजिक्स और केमिस्ट्री की। अब बात करते हैं मैथमेटिक्स की। तो मैथमेटिक्स में आपको क्या करना है, मैथमेटिक्स में आपको जो हमारे 32 35 क्वेश्चन है वो 32 35 क्वेश्चंस आपको सबसे पहले सॉल्व करने हैं 1 आवर में। फर्स्ट आपको 90 मिनट है, तो वो जो 60 मिनट्स है 90 मिनट्स में, उसमें आपको ये 32 35 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। और उसके बाद जो 30 मिनट्स है, मतलब कि जो आपके हाथ में आधा घंटा रहेगा, उसमें आपको बाकी के जो 15 क्वेश्चन है डिफिकल्ट लेवल के वो सॉल्व करने हैं। तो ये जो स्ट्रैटेजीज है ना वो टॉपर स्टूडेंट्स यूज करते हैं और बाकी के जो अदर स्टूडेंट्स है उनके भी लगभग ऐसी ही स्ट्रैटेजी होती है। ओके, तो ये स्ट्रैटेजी आप आपके एग्जामिनेशन में भी अप्लाई करते हो तो आपका भी जो MHT का पेपर है वो अच्छे से पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे एक और एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये आता है कि कई सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चन ही अटेम्प्ट नहीं होते। क्वेश्चंस क्यों अटेम्प्ट नहीं होते? क्योंकि आ, कैसा होता है कि आपको मतलब एक मोमेंटम बनाना पड़ता है और उसके अनुसार आपको क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने रहते हैं। तो कई सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चन छूट जाते हैं, लेकिन हमें क्वेश्चंस छोड़ने नहीं है क्योंकि mhtcet में नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो सारे क्वेश्चंस हमें अटेम्प्ट करने हैं। तो एक छोटी सी जो स्ट्रैटेजी है या फिर ट्रिक है वो आप यूज कर सकते हो। कई सारे स्टूडेंट्स mhtcet में यूज करते हैं, वो ऐसी है कि आपको सपोज एक क्वेश्चन नहीं आ रहा, वो आप अटेम्प्ट नहीं कर सकते, तो आपको क्या करना है, उसका आंसर आपको देना है, लेकिन कैसे देना है, ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड यूज कर सकते हो, और या फिर जो एक टेंटेटिव आंसर लगता है आपको कि इस क्वेश्चन का ये आंसर हो सकता है, तो वो क्वेश्चन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, आंसर करना है वो क्वेश्चन। और उसके बाद एक बुकमार्क का टैब होता है, वो बुकमार्क करके रख, रखना है, क्योंकि mhtcet भी online computer based CBT exam जो है वो ऑनलाइन होती है, तो आपको वो बुकमार्क करके रखना है। और जैसे आपके लास्ट में कुछ समय बचता है आपके हाथ में, उस समय आपको वो क्वेश्चन रिव्यू करने हैं, सॉल्व भी कर सकते हो। ये क्यों करना है? क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स का प्रॉब्लम यही हो जाता है कि उनके हाथ में पांच दस मिनट है और उनके कई सारे क्वेश्चंस अनअटेम्प्टेड है, और इससे क्या होता है, वो अच्छे से वो क्वेश्चन सॉल्व भी नहीं कर, कर पाते, करते भी है तो वो तुक्के लगा के आ जाते हैं, और उसका एक बैड रिजल्ट क्या होता है, फर्स्ट नाइन्टी मिनट तो उनका उन, वो डिमोटिवेशन में जाते हैं जाते हैं क्योंकि उनके फिजिक्स और केमिस्ट्री के कई सारे क्वेश्चंस वो अनअटेम्प्टेड करके आते हैं, और बाकी के जो मैथमेटिक्स का उनका पेपर है उसमें भी वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, क्योंकि एक परफॉर्मेंस बना बना नहीं पाते हो। ठीक है, तो ये कुछ हमारी स्ट्रैटेजीज थी mhtcet time management के लिए, जो कि आप भी आपके mhtcet examination में अप्लाई कर सकते हो और, और अच्छे से आपकी एग्जामिनेशन क्लियर कर सकते हो। बट यहाँ पे और एक एस्पेक्ट ऐसा है कि आपको भी mhtcet के लिए कई सारे मॉक टेस्ट होते हैं वो सॉल्व करने पड़ेंगे, क्योंकि आप कई सारे मॉक टेस्ट देते रहोगे, उसके बाद ही आपको ये टाइम मैनेजमेंट की स्ट्रैटेजी है वो अप्लाई करने के लिए ज्यादा से ज्यादा आपको कंफर्ट आएगा। नहीं तो आप डायरेक्टली गए हो एग्जामिनेशन हॉल में और वहां पे आप ये स्ट्रेटेजी यूज कर रहे हो तो आप आ, शायद ये एक परफॉर्मेंस जो होता है वो अच्छे तरीके से नहीं कर पाओगे, क्योंकि स्ट्रैटेजी भी अप्लाई करने के लिए आपको कई सारे मॉक टेस्ट देकर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ठीक है, आई होप कि आपको एक अच्छा से अच्छा एक गाइडेंस या फिर स्ट्रैटेजी इस वीडियो से मिले होगी, ताकि आप आपका आपकी जो एग्जामिनेशन है उसमें ज्यादा से ज्यादा एक्सेल कर सकते हो। ठीक है, तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, हिट दैट लाइक बटन, और TestprepKart यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करना। हम मिलेंगे अगली वीडियो में, अगले वीडियो में ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में आपके लिए। Start and just do it, very all the best.